नमस्कार साथियों, law order and civil rights YouTube channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। साथियों, रोज की भांति आज हम आपके लिए लेकर आए हुए हैं यहाँ पर general knowledge, जो हर परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी है। और आपको हम प्रतिदिन मॉक टेस्ट, एमसीक्यू और अलग-अलग विषय पर हम यहाँ पर जानकारी देते हैं, वो भी लाइव के रूप में। और आप इसमें लाइव, अ, इसमें जो पार्टिसिपेट करके आप अपना उत्तर भी देते हैं। तो साथियों, ये मॉक टेस्ट जो मल्टी चॉइस क्वेश्चन से संबंधित है और वो भी इस बार का जो क्रम चल रहा है, सीक्वेंस चल रहा है, वो जियोग्राफी यानी कि भूगोल सब्जेक्ट पर चल रहा है। और हम ऐसे सेलेक्टेड क्वेश्चंस लेकर आ रहे हैं जो हर परीक्षा के लिए उपयोगी साबित हो, यानी कि जब परीक्षा हॉल में बैठे हैं और भूगोल से संबंधित ये क्वेश्चन पूछे तो आपसे ये बहुत ही सरल तरीके से बन जाए और कुछ सेकंड में ही बन जाए। हम चाहते हैं कि आपको जो है general study, general knowledge, current affairs से आपको पूरी तरह से जानकारी हो, ताकि आपको सफलता निश्चित रूप से मिल सके। आइए जानते हैं हम पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, दक्कन का पठार किसमें ऊंचा और किस ओर कम ढाल वाला है? ऑप्शन है, यहाँ पर कह रहे हैं कि दक्कन का पठार पश्चिम ऊंचा और पूर्व की ओर कम ढाल वाला है, यानी कि पश्चिम और पूर्व। बी है पूर्व और पश्चिम, दक्षिण या उत्तर, या उत्तर या दक्षिण। क्वेश्चन को एक बार समझ लीजिए। जो दक्कन का पठार है उसमें जो ऊंचाई है, ऊंचाइयां जो है किस ओर से लेकर किस ओर तक जो है वो अधिकतम ढाल से लेकर कम ढाल की ओर वो दिखाई देता है। तो, तो आपको बताना है पहले ऊंचा कौन सा है, पश्चिम है और पूरब नीचे है, कम ढाल है, या पूरब पश्चिम है, या दक्षिण उत्तर है, या उत्तर दक्षिण है। आपको ये जानकारी होनी चाहिए। जब आप दक्कन का पठार देखेंगे तो स्पष्ट रूप से आपको समझ आ जाएगा। यदि चित्र भी देखते हैं तो भी आपको समझ आ जाएगा कि इसका जो सही ऑप्शन है, याद रखिएगा, दक्कन का पठार पश्चिम ऊंचा और पूरब की ओर कम ढाल वाला है, तो ये पश्चिम से लेकर पूरब की ओर जो है सही आंसर है। साथियों, क्वेश्चन नंबर टू आ जाते हैं। कौन सी नदी देवप्रयाग में मिलकर गंगा कहलाती है? कौन सी नदी देवप्रयाग में मिलकर गंगा कहलाती है? ये ऑप्शन है भागीरथी और अलकन-, अलकनंदा। ध्यान रखिएगा, कौन सी नदी देवप्रयाग में मिलकर गंगा कहलाती है? भागीरथी और अलकनंदा, या बी भागीरथी या मेघना, या सी केवल भागीरथी, या डी केवल अलकनंदा। क्या ऑप्शन सही है आपको चुनना है। हम कुछ सेकंड आपको दे रहे हैं, जल्दी से सोचिए और इसका आंसर दीजिए।
आपको मैसेज, मैसेज को देखने से तो ज्ञात होता है कि आप ए को, ए आंसर को सही मान रहे हैं। इसका मतलब है कि इसका सही आंसर ए ही है। ध्यान रखिएगा, भागीरथी नंदा, भागीरथी गंग, भागीरथी नंदी, सॉरी, भागीरथी नदी जो है और अलकनंदा नदी जो है, दोनों देवप्रयाग में मिलते हैं और उसी को हम जो है गंगा कहते हैं। गंगा का नाम जो है या गंगा का स्रोत जो है ये दोनों नदी है। भागीरथी नदी भी सही है और अलकनंदा नदी भी सही है, यानी कि दोनों नदी को मिलने से जो है वो गंगा कहलाती है। इसके जानकारी होनी चाहिए, ये प्रश्न बार-बार पूछा जाता है। साथियों आइए हम देखते हैं question number three. Question number three, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी मिलने से क्या कहलाता है? ध्यान रखिएगा, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी दोनों एक जगह मिलते हैं और बंगाल के खाड़ी में जाकर गिर जाते हैं। जब दोनों नदी मिलते हैं तो क्या कहलाते हैं? मेघना, गंगोत्री, गंगानगर या गंगाधाम? आपको सही आंसर चुनना है। ये मेघना कहलाती है, या गंगोत्री कहलाती है, या गंगानगर कहलाती है, या गंगाधाम कहलाती है। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी एक जगह मिलती है, ठीक है, एक जगह मिलने से, मिलने के बाद फिर वो जो है क्या होता है, बंगाल के खाड़ी में जाकर गिर जाती है। तो जब वो दोनों मिलते हैं तो उस नदी को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर जल्दी से चुनिए। शायद आप गंगा धाम को चुन रहे होंगे, लेकिन गंगा धाम इसका सही आंसर नहीं है, लेकिन इसको मेघना कहा जाता है। मेघना नदी किसे कहते हैं? जब गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी एक साथ मिलते हैं तो उसको हम जो है मेघना नदी के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, सुंदरी पादप से क्या नाम दिया गया है? सुंदरी पादप से क्या नाम दिया गया है? ए है सुंदर सरोवर, सुंदर बांध, सुंदर वन या सुंदरी पवन। सुंदरी पादप से क्या नाम दिया गया है? सुंदर सरोवर, सुंदर बांध, सुंदर वन या सुंदरी पवन। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सुंदरी पादप से, सुंदरी पादप से सुंदर वन नाम दिया गया है। सुंदर वन, सुंदर वन जो पश्चिम बंगाल में स्थित है, बहुत बड़े डेल्टा बनाती है, तो इसलिए विश्व का सबसे बड़े डेल्टा के रूप में जो है सुंदरवन को माना जाता है। तो ये सुंदरवन जो है सुंदरी पादप से बना है, इसका नाम दिया गया है, इसलिए इसको सुंदरवन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव आ, आ जाइए। क्वेश्चन नंबर फाइव का रहा है कि जाना पाव पहाड़ी से किस नदी का उद्गम हुआ है?
जाना पाव पहाड़ी से किस नदी का उद्गम हुआ है? जाना पाव, जाना पाव पहाड़ी से किस नदी का उद्गम हुआ है? सोन, जोहिला, चंबल या नर्मदा? सही आंसर आप दीजिएगा। जाना पाव पहाड़ी से किस नदी का उद्गम हुआ है? शायद उस, उस जगह से होंगे तो आप आंसर दे सकते हैं। जल्दी से उत्तर दीजिए, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। शायद आपने आंसर जो दे रहे हैं वो सर नदी को दे रहे होंगे या जोहिला को दे रहे होंगे या नर्मदा को दे रहे होंगे। ये सब ऑप्शन गलत है, बल्कि चंबल नदी, चंबल नदी का उद्गम हुआ है। ये महू के निकट विंध्याचल के जानापाव पहाड़ी से उद्गम हुआ है और ये यमुना में विलय हो जाता है। दोस्तों आइए हम जानते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, भ्रंश घाटी में कौन सी नदी बहती है? भ्रंश घाटी में, भ्रंश घाटी में कौन सी नदी बहती है, इसके बारे में आपको बताना है। भ्रंश घाटी, इसके बारे में आप जानते होंगे। नर्मदा, कावेरी, ताप्ती, ताप्ती या नर्मदा, ताप्ती और नर्मदा, ताप्ती, ताप्ती और नर्मदा। भ्रंश घाटी में, भ्रंश घाटी, भ्रंश घाटी के नाम से होंगे आप लोग जो है। भ्रंश घाटी में कौन सी नदी, कौन सी नदी बहती है आपको बताना है। भ्रंश नदी नाम सुने होंगे, भ्रंश नदी का नाम जल्दी से बता दीजिए। भ्रंश नदी क्या होता है मुझे भी नहीं पता, लेकिन आप लोगों के माध्यम से मैं जान लूँगा। भ्रंश नदी, भ्रंश नदी का उद्गम स्थल जो है बताइए। यहाँ पर जो है ऑप्शन हमने बताया नर्मदा, कावेरी, ताप्ती या ताप्ती और नर्मदा। तो आपको पता होगा इसका सही आंसर डी है, ताप्ती और नर्मदा नदी दोनों जो है, दोनों जो है कहाँ कैसे होती है? यहाँ पर भ्रंश घाटी है में नदी बहती है, भ्रंश घाटी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवन। पंद्रह सितंबर 2015 को, पंद्रह सितंबर 2015 को किन नदियों को आपस में जोड़ा गया है? किस नदियों को आपस में जोड़ा गया है, इसका सही आंसर आपको देना है, ध्यान रखिएगा। इसका आंसर यहाँ पर जो है जी के एल, गोदावरी कृष्णा या दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। जी के एल यानी कि गोदावरी कृष्णा लिंक कहा जाता है, जिसको शॉर्टकट में जी के एल कहा गया है। गोदावरी, गोदावरी कृष्णा लिंक या गोदावरी और कृष्णा नदी आपस में जोड़ा गया है या दोनों।
या उपरोक्त में से कोई नहीं। ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर जो है दोनों है। जीकेएल उसी को कहते हैं और गोदावरी कृष्णा नदी आपस में जोड़ा गया है, यानी कि गोदावरी कृष्णा लिंक 15 सितंबर 2015 को आंध्र प्रदेश में गोदावरी और कृष्णा नदियों को आपस में जोड़ दिया गया है। ये 15 सितंबर 2015 को जो है ये जोड़ा गया है। ये क्वेश्चन आप याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 8, मूसी नदी के तट पर प्रमुख नगर स्थित है। मूसी, मूसी नदी नाम सुने होंगे। मूसी नदी के तट पर प्रमुख नगर स्थित है। ये मूसी नदी बताइए। ऑप्शन दिया हुआ है हैदराबाद, सिकंदराबाद, चेन्नई या लखनऊ। हैदराबाद, सिकंदराबाद, चेन्नई या लखनऊ, कौन सा नगर बसा हुआ है मूसी नदी के तट पर? तो इसका सही ऑप्शन आप दे रहे होंगे हैदराबाद या सिकंदराबाद, या दोनों में से दोनों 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 में से कोई भी हो सकता है, ऐसा कह रहे हैं। लेकिन ये क्वेश्चन का आंसर गलत है। यहाँ पर हैदराबाद और सिकंदराबाद दोनों आता है। मूसी नदी के तट पर ये दोनों स्थित है, हैदराबाद भी स्थित है और सिकंदराबाद भी स्थित है। दोस्तों आइए हम क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। भारत का नियाग्रा किसे कहते हैं? भारत का नियाग्रा किसे कहते हैं? येना, सी समुद्रम या गरसोप्पा या चित्रकूट। भारत का नियाग्रा किसे कहते हैं? यहाँ पर या नियाग्रा से तात्पर्य यहाँ पर झील से है, झील से है। येना या सी समुद्रम या गरसोप्पा या चित्रकूट, आपको पता होगा। हम आपको बता दें येना कहाँ पर है। येना एक जलप्रपात का नाम है। येना नदी पर महाराष्ट्र में भारत का दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ध्यान रखिएगा। सी समुद्रम कावेरी नदी पर कर्नाटक में, इस पर देश का बड़ा जल विद्युत गृह 1902 में बनाया गया है। तीसरा ये गरसोप्पा, गरसोप्पा के बारे में आप जानते होंगे, इसी को महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से जानते हैं। ये शरावती नदी पर कर्नाटक में ये 225 मीटर, यह भारत के सबसे ऊंचे जलप्रपात में से एक है। यही राजा, राकेट और रोरर नामक जलप्रपात भी है, ध्यान रखिएगा। और चित्रकूट छत्तीसगढ़ में चित्रकूट स्थित है इंद्रावती नदी पर। बस्तर भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात है, जिसको भारत का नियाग्रा कहा जाता है, यानी कि डी ऑप्शन सही है। अब क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। देश का बड़ा जल विद्युत गृह 1902 में स्थापित किस नदी में है? हमने इसके पहले आपको जो है डिटेल से बता दिया है। साथियों इसका ऑप्शन आपको चुनना है।
ऑप्शन है गोदावरी, कावेरी, जोग या नर्मदा। देश का बड़ा जल विद्युत गृह उन्नीस सौ दो, 1902 में स्थापित किया किस नदी में है? अभी अभी हम आपको जो है बता चुके हैं। इसका सही आंसर हम जल्दी से बता दे रहे हैं। इसका सही आंसर कावेरी नदी है। हमने नौवां नंबर क्वेश्चन में बता दिया था, ठीक है। यहाँ पर जो है याद रखिएगा, ये देश का बड़ा जल विद्युत गृह, देश का बड़ा जल विद्युत गृह शिव सुंदरम, शिव सुंदरम जलप्रपात जिसको कहते हैं, कावेरी नदी पर ये शिव सुंदरम, शिव समुद्रम कावेरी नदी पर कर्नाटक में, इस पर देश का बड़ा जल विद्युत गृह 1902 में बनाया गया। इसके पूर्व सिद्रापोंग में भारत का पहला जल विद्युत गृह अठारह सौ सत्तानवे में स्थापित हो चुका था। ध्यान रखिएगा, ये सिंद्रापोंग, सिंद्रापोंग को याद रखना है। इसके पहले जल विद्युत संयंत्र चालू हो चुका था अठारह सौ सत्तानवे में। ये कावेरी नदी है और शिव समुद्रम में है। आइए हम क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। फरक्का बांध किस राज्य में स्थित है? फरक्का बांध, फरक्का बांध किस राज्य में स्थित है? बिहार, उत्तराखंड या पश्चिम बंगाल या सिक्किम? जल्दी से बता दीजिए, समय का अभाव है क्योंकि ज़्यादा समय, अ, बनने से वीडियो का साइज जो है बड़ा हो जाता है, जिसके कारण से मेमोरी भी ज़्यादा जाता है। तो हम बता रहे हैं फरक्का बांध किस राज्य में स्थित है? बिहार, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल या सिक्किम? हम आपको बता रहे हैं फरक्का बांध, इसके माध्यम से गंगा एवं भागीरथी पर बांध बनाकर हुगली नदी को नौवहन के लिए जल उपलब्ध कराया जाता है। इस पर भारत बांग्लादेश के बीच जल बंटवारा समझौता है। फरक्का बांध में जो है याद रखिएगा इसका संबंध, इसका संबंध जो है फरक्का बांध में भारत और बांग्लादेश के बीच जल बंटवारा समझौता हुआ है, इसलिए ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। ये पश्चिम बंगाल का है और याद रखिएगा ये फरक्का बांध भारत और बांग्लादेश के बीच जल का बंटवारा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 12, इडुक्की परियोजना किस नदी की है? इडुक्की, इडुक्की परियोजना किस नदी की है? पेरियर, ताप्ती, कोयना या रावी? आपको सही आंसर देना है। इडुक्की परियोजना किस नदी की है? इडुक्की परियोजना, ध्यान दीजिएगा, इडुक्की परियोजना किस नदी का भाग है? आपको सही आंसर देना है। यहाँ पर जो है इडुक्की परियोजना याद रखिएगा, ये पेरियर नदी केरल से संबंध है। पेरियर नदी, पेरियर नदी पर जो है पिक्चर भी बना हुआ है, आपको पता होगा। पेरियर नदी ये जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इसको। जो है ताप्ती नदी जो है उकई परियोजना है। ताप्ती नदी में जो है उकई, है, उकई परियोजना है जो गुजरात में है, ध्यान रखिएगा। ये कोयना जो है, कोयना नदी पर है जो महाराष्ट्र में स्थित है। और रावी नदी, रावी नदी रंजीत सागर बांध परियोजना पंजाब में स्थित है। तो ये पूरे एक एक डिटेल आपको जो है नोट्स के रूप में बनाना चाहिए। इसका मतलब सही आंसर ए है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। अमृत क्रांति किस तरह की परियोजना है? अमृत क्रांति किस तरह की परियोजना है? अमृत क्रांति, यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है समुद्रों को जोड़ने का, नदियों को जोड़ने का, या दूध क्रांति को ही अमृत क्रांति कहते हैं, या गाय गाय पालने को ही जो है अमृत क्रांति के नाम से जानते हैं। क्या ऑप्शन सही है आपको बताना है। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है। अमृत क्रांति नदियों को जोड़ने की परियोजना है। अमृत क्रांति किसको जोड़ने का? नदियों को जोड़ने का परियोजना है साथियों। आइए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको जरूर याद कर लीजिएगा। नदियों को जोड़ने के लिए अमृत क्रांति परियोजना लागू की गई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, डिंडवाना झील किस राज्य में स्थित है? डिंडवाना झील किस राज्य में स्थित है? राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़ या तेलंगाना? यहाँ पर डिंडवाना झील, डिडवाना झील कहाँ स्थित है? डिडवाना झील याद रखिएगा, ये झील जो है राजस्थान में स्थित है, राजस्थान में स्थित है, ध्यान रखिएगा। ये गुजरात में नहीं है, ये आपका जो है डिडवाना राजस्थान में स्थित है। लास्ट क्वेश्चन हम आपको पूछ रहे हैं, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट अयस्क से क्या-क्या बनता है? हेमेटाइट और मैग्नेटाइट, ये अयस्क का नाम है, और का नाम है, इससे क्या-क्या बनता है आपको बताना है। साथियों आपको बताना है इससे क्या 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 बनता है। तो हमने ऑप्शन दिया लोहा, तांबा, टीन, लोहा और टीन, क्या बनता है, क्या क्या बनता है, आपको जो है सही आंसर देना है। यहाँ पर जल्दी से आंसर दे दीजिए तो हम आपको जो है यही ख़त्म करेंगे, चूँकि यहाँ पर लगभग जो है सत्रह अट्ठारह मिनट हो चुका है। तो इसका सही ऑप्शन हम आपको बता रहे हैं, लोहा बनते हैं। लोहा का जो अयस्क है हेमेटाइट और मैग्नेटाइट है। भारत में सबसे ज़्यादा जो है लोहा का निर्माण किया जाता है मैग्नेटाइट अयस्क से, ध्यान रखिएगा मैग्नेटाइट। और विश्व में, विश्व में हेमेटाइट से लोहा बनाया जाता है, लेकिन भारत में मैग्नेटाइट से, मैग्नेटाइट अयस्क से सबसे ज़्यादा लोहा बनता है। और लोहा उत्पादन में भारत का स्थान जो है चौथे नंबर पर है, याद रखिएगा। यहाँ पर जो है सबसे नंबर पर जो है चाइना है। चाइना, हमने चाबी बताया था, C H A B I, C H A B I, C H मतलब चाइना, और ए से ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, बी से ब्राजील और आई से इंडिया। चौथे नंबर पर इंडिया है, चाबी को याद कर लीजिए। और चौथा नंबर पर आई आता है, इसका मतलब इंडिया है। साथियों, ये थी हमारी आज की 15 क्वेश्चन, यानी कि 15 क्वेश्चन, और हमने इसको डिटेल के साथ में आपको बताया है। और ये इसको आप नोट्स बना लीजिए या इसको डाउनलोड कर लीजिए या फिर आप जो है इसको सेव करके रख लीजिए। ये बहुत काम का चीज़ है जो हम आपको बता रहे हैं। Most important multi choice question है, इसी रूप में प्रश्न पूछा जा सकता है। कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, यदि एग्जाम देने के लिए सोच रहे हैं या एग्जाम दे चुके हैं लेकिन सफलता प्राप्त नहीं किए हैं, तो इसको ज़रूर पढ़ लीजिए, अब सफलता मिल जाएगी। तो यही हम विदाई लेते हैं। Thank you, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, जय हो, जय हो भाई। शेयर कर दीजिए, लाइक कीजिएगा।